इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहाँ पर एक एक करके चलेंगे दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ़ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया. पहली बड़ी खबर दोस्तों बताते चलें। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है। मध्य प्रदेश में भाजपा ने बड़ी साजिश रची है। कांग्रेस ने रंगे हाथों पकड़ा है। चुनाव आयोग भी बेनकाब हो गया है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों पर वोटिंग संपन्न हुई, लेकिन आधी रात को जो देखने को मिला है उसको देखने के बाद Rahul Gandhi से लेकर के कांग्रेस के अध्यक्ष तक हैरान रह गए हैं। मध्य प्रदेश से चौंकाने वाली खबर आ रही है, गोदी मीडिया ने खबर दबा दी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन हम आप तक खबर पहुंचाएँगे। शिवपुरी ज़िले के पोहरी विधानसभा में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने पुराने कब्रिस्तान से छह ईवीएम यहाँ पर पकड़ी हैं, जिसके बाद वहाँ मौके पर हंगामा हो गया। कांग्रेस पार्टी के तमाम नेता और कार्यकर्ता मौके पर पहुँचे और ईवीएम यहाँ पर जब्त की, जिसके बाद चुनाव आयोग के खिलाफ में भी नारेबाजी की गई है कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की तरफ़ से और कहा है कि ईवीएम की असली जगह स्ट्रांग रूम में होती है, लेकिन ईवीएम आखिर कब्रिस्तान में क्या कर रही है? ईवीएम कभी गाड़ियों में पकड़ी जाती हैं तो कभी कब्रिस्तान से। आखिर देश में ये किस तरह का चुनाव हो रहा है? कांग्रेस ने कई तरह के सवाल खड़े किए हैं। दोस्तों, आप लोग भी अपनी राय ज़रूर बताइएगा कि ईवीएम से चुनाव सही है या बैलेट पेपर के ज़रिए। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट बताते चलें। बीजेपी की गोदी मीडिया के साथ में हुई है गुप्त मीटिंग। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। पाँच राज्यों के अंदर विधानसभा का चुनाव हो रहा है, जिनमें से तीन राज्यों के अंदर वोटिंग भी पूरी हो चुकी है, लेकिन इस बीच यहाँ पर बीजेपी के पक्ष में बचे हुए राज्यों और लोकसभा चुनाव के लिए माहौल बनाने के लिए यहाँ पर गोदी मीडिया अब मैदान में उतर सकती है। भाजपा के साथ में गुप्त मीटिंग देखने को मिली है। जी हाँ दोस्तों, बताते चले, बीजेपी सपोर्टर सुधीर चौधरी, अर्णब गोस्वामी, रूबिका लियाकत जैसे तमाम यहाँ पर कथित पत्रकारों ने मुलाकात की है पीएम मोदी से सीधे तौर पर, जिसके बाद विपक्ष ने कई तरह के सवाल उठाए हैं। दरअसल दोस्तों, गोदी मीडिया लगातार विपक्षी दलों के निशाने पर रहता है और आरोप लगता है कि ये बीजेपी के लिए ही काम करती है और वहीं पूरे मामले पर बायकॉट गोदी मीडिया भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड हुआ है। एक यूजर ने लिखा कि मनुष्य के मुँह में एक बार दलाली की कमाई का चस्का लग जाए तो वह कभी भी दलाली नहीं छोड़ेगा। ठीक उसी तरह हिंदुस्तान के गोदी पत्रकार दलाली करना नहीं छोड़ेंगे। दलाल पत्रकार देश को बर्बाद करके ही छोड़ेंगे। इन दलालों की जगह जेल में होनी चाहिए, न्यूज चैनल के स्टूडियो में नहीं। हैशटैग बायकॉट गोदी मीडिया। दोस्तों, अगर आप लोग भी बायकॉट करते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर। इसके साथ ही एक और अपडेट बताते चलें।
साहेब अपने मित्र को ही छोड़ने को लगता है कि तैयार हो गए हैं। कोयले के आयात बिल में अडानी समूह ने की गड़बड़ी, जांच की तैयारी में अब सरकार Rahul Gandhi का दबाव लगता है काम कर गया है। कोयला आयात के मामले में गौतम अडानी समूह को एक बार फिर जांच का सामना करना पड़ सकता है। इसके लिए जांच एजेंसियों ने सुप्रीम कोर्ट से उन्हें सिंगापुर से सबूत इकट्ठा करने की अनुमति देने की अपील की है। बताते चले दोस्तों, आप लोगों को यहां पर रिपोर्ट की माने तो राजस्व खुफिया एजेंसी ने भारत के सुप्रीम कोर्ट से पिछले निचली अदालत के आदेश को रद्द करने के लिए कहा है, जिसने जांच करने वाले अधिकारियों को सिंगापुर से सबूत इकट्ठा करने से रोकने की अनुमति दी थी। आपको बता दें कि अडानी समूह पर कोयला आयात की कीमत को बढ़ा चढ़ा करके दिखाने और कोयले से जनरेट होने वाली बिजली ग्राहकों तक अधिक कीमत पर पहुंचाने के आरोप यहां पर लगे हैं, जिसके बाद Rahul Gandhi ने पूरे मामले को उठाया और अब सरकार पर दबाव है। 24 में सरकार बदल भी सकती है। Rahul Gandhi का कहना है कि वो सत्ता में आएंगे तो जांच करवाएंगे, उससे पहले ही लगता है मोदी सरकार ने तैयारी कर ली है अडानी समूह पर कार्रवाई करने की। देख सकते हैं बड़ी खबर आई है दोस्तों, एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। विपक्ष ने खोल दिया है चौतरफा मोर्चा। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, विपक्ष के तमाम दिग्गज नेता अब करेंगे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात। क्या है पूरा मामला दोस्तों, आप लोगों को यहां पर बताते चलें, महाराष्ट्र की सियासत में इन दिनों मराठा आरक्षण का मुद्दा गरमाया हुआ है। राज्य के कई हिस्सों में मराठा आरक्षण को लेकर के हिंसक प्रदर्शन और आगजनी भी हुई थी। इस बीच सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मराठा आरक्षण की मांग को लेकर के शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के सांसद संजय राउत, प्रियंका चतुर्वेदी और विनायक राउत यहां पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलने के लिए पहुंचे। इसमें आरक्षण कोटा बढ़ाने की यहां पर मांग की गई है इन तमाम नेताओं की तरफ से राष्ट्रपति के सामने। ये यहां पर देख सकते हैं कि शिंदे सरकार को घेरने के लिए अब मोर्चा खोल दिया गया है तमाम दिग्गज नेताओं की तरफ से। इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। ममता बनर्जी ने कहा कि हर चीज का भगवाकरण कर रही है केंद्र की मोदी सरकार, भड़की है सीएम ममता बनर्जी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री व टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी ने यहां पर जबरदस्त तरीके से केंद्र सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि केंद्र की भाजपा सरकार हर चीज का भगवाकरण कर रही है। देश के रेलवे स्टेशनों को भगवा रंग से रंगा जा रहा है। यहां तक कि भारतीय क्रिकेट टीम भी गेरुआ रंग की जर्सी पहन करके प्रैक्टिस करती दिख रही है। इस पर आपत्ति जताते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सवाल किया कि हर चीज भगवा रंग की आखिर क्यों बनाई जा रही है। भारतीय क्रिकेट टीम जिस जर्सी में प्रैक्टिस कर रही है उसका रंग भी गेरुआ है, इसे अब स्वीकार नहीं किया जा सकता है। ये यहां पर केंद्र सरकार पर ममता बनर्जी ने निशाना साधा है दोस्तों और पूरे मामले में घेरा है। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
Rahul Gandhi ने तेलंगाना में मोर्चा संभाला, कहा पहले बीजेपी के लोग तेलंगाना में सीना फुला करके निकलते थे, पंद्रह दिन में कांग्रेस ने बीजेपी की सारी हवा ही निकाल दी है। Rahul Gandhi ने कहा है कि हमने मोदी जी की गाड़ी के चारों टायर पंचर कर दिए, अब वो तेलंगाना में दिखाई ही नहीं देते हैं। ये यहाँ पर Rahul Gandhi ने हुंकार भरी है। इसके साथ ही दावा किया है कि राज्य के अंदर कांग्रेस की सरकार बन रही है और कांग्रेस पार्टी का तूफान आने वाला है। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि वोटिंग से पहले Rahul Gandhi लगातार राज्य के दौरे कर रहे हैं। इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर बताते चलें आप लोगों को। तेलंगाना चुनाव से पहले बीजेपी को लगा बड़ा झटका, दिग्गज कांग्रेस में शामिल। जी हां दोस्तों, तेलंगाना चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को एक बड़ा झटका लगा है। दिग्गज अभिनेत्री से नेता बनी एम विजय शांति बीजेपी से इस्तीफा देने के बाद यहां पर कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गई हैं। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने तेलंगाना के पार्टी प्रभारी मणिकराई ठाकरे, कांग्रेस विधायक दल के नेता मल्लू भट्टी, विक्रमार्क और अन्य की उपस्थिति में उनको यहां पर पार्टी में शामिल करवाया है, उनका स्वागत किया है। ये यहां पर देख सकते हैं कि वोटिंग से पहले ही बीजेपी को बड़ा झटका कांग्रेस पार्टी ने दे दिया है। राज्य के अंदर कांग्रेस की स्थिति काफी मजबूत नजर आ रही है और बीआरएस से सीधी टक्कर है कांग्रेस पार्टी की। बीजेपी पूरी तरह से मैदान में नजर ही नहीं आ रही है। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।